Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा अस्तर वाले अम्ब्रेला लहंगे की कटिंग किस तरीके से की जाती है, वो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे आप नया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अस्तर वाले अम्ब्रेला लहंगे की कटिंग करने के लिए ये हमारा अस्तर है और ऊपर का ये फैब्रिक है। तो सबसे पहले हमें इस जो अस्तर है इसको कटिंग करना है। कटिंग करने से पहले इसकी जो लंबाई है वो उनचालीस इंच है। उनचालीस में दस इंच ऐड कर देना, जिसके जैसे कमर होती है उसके अकॉर्डिंग हम दस इंच का ऐड करना है। इसकी जो कमर है वो बत्तीस इंच है और जैसे आपकी कमर ज़्यादा होगी उसमें हमें ज़्यादा ऐड करना होता है। जैसे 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 कि नॉर्मल कमर होती है उसमें दस रखा जाता है। इसके बाद में पैंतीस कमर होगी तो उसमें साढ़े दस इंच रखा जाता है और जैसे कि चालीस है उसमें ग्यारह और साढ़े ग्यारह और उससे उससे ज़्यादा है पैंतालीस है तो बारह इंच रखा जाता है। इस प्रकार से उसमें ज़्यादा ऐड करना होता है। तो जैसे कि इसमें उनचालीस इंच है और इसमें मगजी नहीं लगानी है, इसमें डायरेक्ट फोल्डिंग है, इस फोल्डिंग अलग से लगाना है। इस प्रकार से हमें लहंगा तैयार करना है। लहंगे की मगजी लगाना होता है तो दो इंच माइनस करके दस इंच ऐड करना होता है। तो मुझे मगजी नहीं लगानी है, आधा इंच ज़्यादा रखना है फोल्डिंग के लिए, जो मार्जिन होगा उसके लिए। तो साढ़े उनचालीस उनचालीस लंबाई है और आधा इंच ऐड करोगे साढ़े उनचालीस हो गया। साढ़े उनचालीस प्लस दस इंच कर देंगे तो साढ़े गुण पचास इंच हमें कपड़ा लेना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस प्रकार से ऐसे जमा देना है और साढ़ा गुण पचास इंच पे कट लगाना है। तो इस तरीके से हमने साढ़ा गुण पचास इंच पे कट लगा दिया। इसके बाद हमें इसको ऐसे डबल जमाना है। तो मैं इसको ऐसे डबल जमा देता हूँ। ये देखिए, इस प्रकार से हमें पूरे कपड़े को ऐसे जमा देना है। तो ये देख सकते हैं इस प्रकार से ये हमने अच्छे से जमा दिया है और यहाँ पे जो हमने कट लगाया था वो यहाँ साइड आया और उस साइड में हमने कट आया है। इस प्रकार से हमें जमा देना है। इसके बाद हमें सिंपली हमें इस तरीके से इसे फोल्ड कर देना है, ऐसे ट्रायंगल शेप दे देना है। और यहाँ पे जो कपड़ा बचा है यहाँ पे इतना हमारा बीच यहाँ पे जॉइंट आएगा, क्योंकि इसका पहनना कम होता है, इस कारण से इसमें जॉइंट आता है। तो इस तरीके से हमने ये कट कर दिया है। इसके बाद हमें यहाँ पे ऊपर से कट करना होता है। पहले हमने मार्क करना है, तो मार्क करना है सिंपली दस इंच हमने ज़्यादा ऐड किया था वो लेना है, दस इंच इस साइड में रख देना है और दस इंच यहाँ पे रख देना है। और थोड़ा सा कम भी आप रख सकते हैं क्योंकि ये ओरेब होता है।
पौने दस इंच आप रख सकते हैं। कमर जो आपका लेफा कम लगाना है थोड़ा सा कम रख देना है। इस तरीके से हो गया। इसके बाद हमें यहाँ पे सिंपली इस तरीके से इंच टेप हमको हमें इस तरीके से रख देना है और हमारी उनचालीस इंच लंबाई है तो उनचालीस हो गया और थोड़ा सा आगे आधे इंच आगे ले लेना है, साढ़े उनचालीस इंच रखना है। तो इस तरीके से ऐसे पूरे कपड़े में ऐसे मार्क कर देना है गोलाई में ऊपर से इस प्रकार से ऐसे रखते हुए साढ़े उनचालीस इंच हो गया। अब हमें जहाँ पे हमने मार्क किया है वहाँ पे कुछ इस प्रकार से ऐसे कट कर देना है। ये देखिए ये हो गया। इसके बाद में हमें यहाँ पे ऊपर से हमें कट कर देना है। ये देखिए इस तरीके से हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, ऐसे होल्ड कर देना है। अब हमें ऐसे जॉइंट लगाना है, तो बाकी जो कपड़ा बचा है इसके अंदर से हमें जॉइंट निकालना है। तो इस प्रकार से हमें कपड़े को ले लेना है। जो तिरछा साइड है उस साइड को ऐसे ले लेनी है और ऐसे डबल कर देना है। और एक तिरछा भाग और निकला है हमारा, उसको सिंपली हमें इस तरीके से इसे रख देना है। तो हमारा जॉइंट है वो सेट हो जाएगा इस प्रकार से, ऐसे हो गया। इसके बाद हमें यहाँ पे ऐसे कट कर देना है। तो इस प्रकार से ये हमारा जो अस्तर का अम्ब्रेला लहंगा कट हो गया। अब हमें क्या करना है, इसी तरीके से हमें इसको भी हमें इस तरीके से इसे जमा देना है। तो पहले हमने साढ़े उनचालीस इंच कपड़ा लिया था, उसी तरीके से हमें इसको भी हमें साढ़े उनचालीस इंच कपड़ा, और आप चाहे तो आधा इंच और कप ज़्यादा ले सकते हैं क्योंकि इसमें मार्जिन चाहिए होगा। तो हमें टोटल पचास इंच कपड़ा ले लेना है। तो पचास इंच पे एक मार्क कर देना है। इस तरीके से मार्क कर दिया और इसके बाद मैं इसको पूरे कपड़े को बिछा देता हूँ। तो इस प्रकार से जैसे हमने अस्तर की कटिंग की थी उसी तरीके से हमने इसको जमा दिया। अब हमें क्या करना है, इसको भी ऐसे जमा देना है। ये हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, सिंपली ये जो हमने अस्तर लेना है और इसके ऊपर ऐसे जमा देना है। इसका जॉइंट है वो साइड में रख देना है। इसका ऊपर से बाद में कट करना है, पहले हमें नहीं कट करना है। ये देखिए इस प्रकार से हमें जमा देना है और इसके बाद हमें सिंपली हमें यहाँ से ऐसे कट कर देना है। तो हमें इस प्रकार से हमें ऐसे कट कर देना है।
थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा कट करना है इस प्रकार से, और ऊपर से हमें बाद में कट करेंगे जब हम सिलाई करेंगे, वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा इसकी सिलाई किस तरीके से की जाती है। तो इस प्रकार से अब हमें यहाँ पे इसमें जो अस्तर में हमने जॉइंट कट किया है उसी तरीके से इसमें भी हमें जॉइंट कट करना है। उसके लिए हमें इस कपड़े को भी हमें ऐसे बिछा देना है। ये हो गया इस तरीके से। इसके बाद में इसे डबल कर देना है और यहाँ पे जो एक टुकड़ा निकला था उसको हमें इस तरीके से अटैच कर देना है। और कम ज़्यादा हो तो उस साइड से भी आप कट कर सकते हैं। ये सेटो सेट सेट हुआ है। तो इस प्रकार से ये हमें अमरेला लहंगे की कटिंग हो चुकी है। इस प्रकार से आप आसानी से अमरेला लहंगे की कटिंग कर सकते हैं। आपको मगजी लगाना हो तो पहले हमने दो इंच अस्तर को कम कट कर देना है और इसी तरीके बाद में ऊपर का जो कपड़ा कम कट कर देना है। और आपको पाइपिंग या फोल्ड फोल्डिंग करना है तो उसमें अलग से पट्टी लगाना होता है और आधा इंच एक्स्ट्रा कट किया जाता है। इस प्रकार से हमें रखना है और जैसे जैसे लंबाई ज़्यादा होता है और उसी तरीके से हमें कट कर देना है। और ऊपर से भी जैसे जैसे आपका सीना ज़्यादा होगा, जैसे कमर आपकी ज़्यादा होगा तो उस प्रकार से ये ऊपर से ज़्यादा कट कर देना है। इस तरीके से आप आसानी से अस्तर वाले अम्ब्रेला लहंगे की कटिंग कर सकते हैं। I hope आज का ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप कमेंट करेंगे कि अस्तर वाले लहंगे की सिलाई किस तरीके से करते हैं वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। Thanks for watching.